नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Yah Kaise चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्या आप लोग truecaller यूजर हैं? आपके देखिए truecaller पे काफ़ी सारे लोगों ने रिपोर्ट कर दिया है, तो आपका देखिए आईडी स्पैम में चली गई है। कोई आपके पास कॉल करता है तो देखिए स्पैम में शो करता है। दोस्तों आप लोग truecaller से spam report को हटाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको कुछ हिडन सेटिंग करना होगा। आप लोग अपने truecaller को स्पैम से हटा सकते हैं। दोस्तों आप भी सीखना चाहते हैं तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। दूसरे से आपको काफ़ी सारे लोग रिपोर्ट करते हैं तो यहाँ देखिए जैसे यहाँ पे काफ़ी सारे देखिए स्पैम में शो करा तो आपका भी देखिए नंबर स्पैम में चल जाता है। दूसरे से आप लोग स्पैम प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, रिपोर्ट स्पैम को हटाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको truecaller एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए truecaller एप्लीकेशन ओपन हो रहा है और ओपन हो गया है। दोस्तों सबसे पहले हमें ऊपर देखिए थ्री लाइन यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखिए मेरा नंबर वगैरह शो करा। दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ सेटिंग्स वाले पे क्लिक करना होगा और आपका देखिए जूम करके दिखाता हूँ, काफ़ी सारी यहाँ पे सेटिंग शो कर रही हैं। दोस्तों हमें यहाँ पे देखिए नीचे आना है और नीचे आपको कहाँ पे देखिए क्लिक करना बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए बैकअप और प्राइवेसी सेंटर, आपके यहाँ प्राइवेसी सेंटर यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन शो करें। दोस्तों हमें नीचे आना है और दोस्तों यहाँ पे देखिए ऑप्शन शो कर रहा है मैनेज माई डाटा, यहाँ पे देखिए शो करा download my data, restrictify my data और यहाँ पे देखिए रिस्ट्रिक्ट प्रोसेसिंग माई डाटा, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। और यहाँ पे देखिए रिस्ट्रिक्ट प्रोसेसिंग, दोस्तों जैसे आप लोग यहाँ यस वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए deactivating your account, you will be delete your profile data. दोस्तों जो भी आपका प्रोफाइल डाटा होगा यहाँ पे देखिए सभी डिलीट हो जाएगा, चाहे वो आपका डाटा हो या आपका spam report हो, जो भी होगा सभी डिलीट हो जाएगा। तो आपको यहाँ यस यहाँ पे क्लिक करना होगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए प्रोसेस चल रहा है, यहाँ पे देखिए मेरा डाटा पूरा प्रोफाइल डाटा डिलीट हो रहा है, हमें वेट करना है। दोस्तों यहाँ पे देखिए डिलीट हो गया है। दोबारा यहाँ पे देखिए लॉगिन का ऑप्शन आ गया है, हमें यहाँ गेट स्टार्टेड यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखिए चूज your number. दोस्तों यहाँ पे आपको अपने नंबर को सिलेक्ट करके सबसे पहले इसे लॉगिन कर लेना है और मेरा देखिए truecaller देखिए लॉगिन हो गया है। दोस्तों यहाँ पे आप देखिए जो नाम लिखना चाहते हैं यहाँ पे नाम लिख सकते हैं, मैं यहाँ पे देखिए नाम लिख देता हूँ और यहाँ कंटिन्यू हमें यहाँ पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे देखिए जैसे आप लोग बैकअप लेना चाहते हैं बैकअप ले सकते हैं, यहाँ लेटर वाले पे क्लिक करना है और इसे कट कर देना है। दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरा truecaller देखिए मैं दोबारा लॉगिन कर लिया हूँ। दोस्तों लेकिन जब आप लोग डाटा डिलीट कर देते हैं आपको दो चार दिन का वेट करना है। जैसे आप लोग डिलीट करने के बाद दोबारा लॉगिन कर लेंगे तो आपका देखिए डाटा दोबारा देखिए रिकवर हो जाता है। आपका देखिए आपका प्रोफाइल डाटा truecaller के देखिए सर्वर डिलीट नहीं होगा, तो आपको थोड़ा वेट करना होगा। दो चार दिन बाद आप लॉगिन करेंगे तो आपका देखिए जो spam report है ये देखिए डिलीट हो जाएगा। दोस्तों इसी तरह आप लोग बहुत आसानी से truecaller से spam report को डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों ये मेरी जानकारी आपको कैसी लगी लाइक और कमेंट करके जो बताइए। दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।